मौल रोड से गुजरते हुए अब हम पहुँचते हैं गेटी हेरिटेज कल्चरल कॉम्पलेक्स कला में रूची रखने वालों के लिए गेटी हेरिटेज कल्चरल कॉम्पलेक्स एक बहतरीन जगह है क्योंकि ये शिमला में विभिन्नक कार्यक्रवों की मेजबानी करता है ये भारत में सबसे पुराने सांस्कृतिक परिसरों में से एक है 122 साल पहले के अपने इतिहास में शिमला में गेटी हेरिटेज कल्चरल कॉम्पलेक्स को एक प्रसिध ब्रिटिश वास्तुकार हेंरी इर्विन द्वारा 1887 में विक्तोरियन गौतिक शेली में डिजाइन किया गया था प्रारम में ये एक बॉलरूम, एक कुलिस कारियाले, एक शस्त्रागार, एक ठेटर, एक बार और दिरगाओं के साथ एक पाच मनजिला इमारत गवा करती थी हाला कि इसके निर्माण के दो दश्कों के बाद संरचनाय बेहत असुरक्षित और अस्थिर पाई गई इसी के चलते अधिकांश हिस्सों को बाद में अंग्रेजों ने ध्वस्त कर दिया लेकिन गौथिक शैली का गेटी थेटर अच्छूता रहा कुछ समय पस्चात नवीनी करणने कला गैलरी, रंगमंच, भहू उद्देश्य हौल, संग्रहाले और प्रदर्शनी हौल को मौझूदा परिसर में जोड़ा गया आज इस थल का उप्योग प्राचिन या एतिहासिक कला को प्रदर्शित करने के साथ साथ कई सांस्कृतिक कारेक्रमों के आयुजन के लिए किया जाता है शहर से कुछी दूरी पर स्थित ये थियेटर अपनी सांस्कृतिक प्रमुकता के कारण दुनिया के हर कोने से लोगों को आकरशित करता है